आज की सेकंड रेश शुरू होने जा रही है आज की सेकंड रेश ड्रोन टेक आफ करने के लिए तयार है अपनी LED लाइट के साथ उड़ता हुआ ड्रोन रेड एन ग्रीन लाइट और उसने फर्स ओप्शेकल पार किया और इसी के साथ सेकंड ओप्शेकल पार करता हुआ AIS SMS का ड्रोन हमारे पाइलेट गगन गगन को छूते हुए ड्रोन को तेज गती से चलाते हुए और सारे उप्शेकल को पार करते हुए आगे बढ़ते जा रहे है एक बार गगन पाइलेट के लिए यहाँ पे ताली होनी चाहिए और इसी तरह से वो आगे बढ़ते जाए अभी भी उनका क्वालिफाइंग राउंड हुआ था उन्होंने काफी कम टाइम में इसको पास किया था और अभी यहाँ पे हाफ लेफ पूरा होने जा रहा है उसका आखरी उप्स्टिकल भी उन्होंने पार किया और यहाँ पे यू टर्न लेते हुए टीम AI SSMS हमारे पाइलेट गगन जो की 2015 से एरो मोडलिंग करते आ रहे हैं और यहाँ पे इन्होंने फर्स लेफ का फर्स उप्स्टिकल पार करते हुए हाफ लेफ कम्प्लीट किया और अभी आगे भढ़ते हुए टीम गगन ने टीम AI SSMS ने अपने थ्री ब्लेट प्रोपेलर यूज किये और इसी के साथ सारे उप्स्टिकल को पार करते हुए आगे बढ़ते जा रहे हैं किसी ने लिखा है परेशानियों से भागना असान होता है हर मुश्किल जिन्दगी में एक इम्तिहान होता है हिम्मत हारने वाले को कुछ नहीं मिलता जिन्दगी में ए दोस्ट और मुश्किल से लड़ने वालों के कदमों में ही तो जान होता है इसी तरह सभी मुश्किलों को पार करते हुए और गगन ने आज का अखरी अप्स्टिकल पार किया उनके लिए जोरदार तालिय और रेंडिंग की और बढ़ते हुए यहाँ पे गगन पाइलेट ने एकदम लेंड किया प्रोपर जोरदार तालिया टीम AI SSMS